पंच कल्याण कारकम में हुई पुश्वर्सा निकली गाजे बाजेस के साथ सोभा यात्रा पंच कल्याण कारकम में पहुँचे जोते रादेत सिंधिया कारकम में पहुँचकर जैन मुनीका लिया आशिरवाद आशिरवाद लेकार अपनी कर्दी छोड जमीन पर वेड़े फूंधिया फिस्तो थे गवालियर से गजेंद्र जेन की एक रिपोर्ट आज गवालियर के फूलवाग इस्तित प्रांगण में पंच कल्याण महुस्वम में राज्यसवास सांसत जोतिराज सिंधिया पहुँचे और उन्होंने वहाँ पर पहुँचकर मुनी स्री से आशिरवाद लिया कारकर्म में पुशवर्षा सभी का आकर्षण का केंद रहा विस्तो थे एक जीपोर्ट है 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 हैसा और जीपोर्ठ सभड़ हैस़ा स्री स्थर आच कि अांन्य में पुशवर्ण का कि विस्तों झालां कि अपडह़्िया ती ऑलो या एनो कर एका कल्या है है है。 कि अगूँएर ल다क में इनता कि अग। कि अगूएर से नहीं है कि अग। कि अग। लाजएर प्रणी के लिए लिए भी अपति दुटिए जिए लिए पेद्गे अपने, स्वादान दे सथी आए पीजी में ख़ल के लगों में इस्वान दिल में सही आए सजा दो तीरे मेरी गुरुमाय तीरे आव चगण ओड़ना तीरे चलडों में आखे मिले दे चारों ता ब्रणा तीरे चलडों में आखे मिले दे चारों जैन समाज की महनता है जो शमावाणी का परव हो और उसमें हर व्यक्ति को जाए जाने या नजाने में गल्तिया हुई हो इसकी माफी मांगी चाहिए और इस भावना को मैं हर सान अपने अपनाता हूँ जाने या नजाने में मुझसे कोई गल्पी कोई निए उसके लिए माफी मांगी बहुत एक अदबुद समता है हमारे समाज को जिसे हर मनुश्य को अपनाना चाहिए